जो आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है ये एक अभी cartoon है जिसको रिलीज़ किया है Germany ने। Germany ने रिसेंटली ही इस cartoon को रिलीज़ किया है। जैसा कि आपको पता है कि यूएन के एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग India बहुत ही जल्द दुनिया की मोस्ट पॉपुलस कंट्री बनने वाली है, the country which will have a highest population in the world. So इस इस जो ये न्यूज़ है इसको देख करके Germany ने एक cartoon रिलीज़ किया है। और cartoon अगर आप देखें तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर दो कंट्रीज़ को। एक तरफ ये cartoon जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है चाइना को, and on the same hand ये दूसरे ट्रैक पर रिप्रेजेंट कर रहा है अवर India. तो ये जो cartoon है ये इन दोनों ही कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट इसलिए कर रहा है because these are the first and second most populous country of the world. और इस cartoon के पीछे जो डिज़ाइन करने का मेन मोटिव है Germany का वो ये है that they wanted to show that despite of having the highest population India is still lacking behind. तो ये जो वेस्टर्न एटीट्यूड है टुवर्ड्स India वो अभी भी है। जैसे कि इसमें अगर आप देख पाएंगे तो एक तरफ चाइना को बहुत ही वेल डेवलप्ड सोफिस्टिकेटेड ट्रेन के साथ दिखाया गया है विद लेस पीपल, और अगर आप India को देखेंगे तो India में बहुत ही ओवर क्राउडेड ट्रेन दिखाई गई है जो कि बहुत ही, बहुत ही लोकल ट्रेन है और बहुत ही मतलब पुरानी है, उतनी अच्छी है भी नहीं। It lack something of modern technology. So वैसा कुछ है नहीं India में। और आप देखें तो इसमें लोग ऊपर बैठे हुए हैं, खिड़की के बाहर तक वो लोग टंगे हुए हैं, गेट पर लटके हुए हैं, इवन इंजन पे भी बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। तो ये जो डिपिक्शन है India की population का, India की ट्रेन का, ये बहुत ही ख़राब है और इसको बहुत ही ज़्यादा आलोचना इसको झेलनी पड़ी India में। और अगर आप देखें तो यहाँ पर दिखाया गया है कि जो India की population है और India की जो ये ओवर क्राउडेड ट्रेन है ये चाइना से आगे निकल गई है। तो ये बहुत ही ज़्यादा गंदा दिखाया गया है, ये बहुत ही ख़राब है।
Because India जो है वो न्यू ग्लोबल पावर है, ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जो है ये India की होगी। जो नेक्स्ट हंड्रेड ईयर्स होंगे उसमें India अपनी पावर को बहुत कंसोलिडेट करेगा और India अभी फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है।
और अगर आपने अभी देखा होगा कि जब यूएन का एस्टिमेट आया कि जो India है it is going to be the most populous country of the world very soon, तो चाइना ने कहा that it is that it is not quantity, it is quality which matters. भले India के पास बहुत सारे लोग हैं but they are unable to compete with the quality of China, and that is something which is very much embarrassing because the India with the highest, uh, youth population in the world, uh, will have a population dividend and will, will soon rise up. So ऐसे तरह के cartoon जो आपको देखने को मिलते हैं बहुत ही ख़राब हैं और इनकी आलोचना होनी चाहिए। सो थैंक यू फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। For more of such videos please subscribe the channel. Thank you for watching. See you in the next.